अगर आपके यहाँ भी छोटे बच्चे हैं तो ये खबर अलर्ट करने वाली है। खेलते समय भी बच्चों का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। एक ऐसा ही दिल को झकझोर देने वाला मामला मध्य प्रदेश के उज्जैन से सामने आया है। यहाँ छोटे भाई के लिए डाला हुआ झूला बड़ी बहन के लिए फांसी का फंदा बन गया। भाई के झूले पर झूलते समय 10 साल की बच्ची की गर्दन फंस गई और दम घुटने से उसकी दर्दनाक मौत हो गई। हादसा रविवार रात को हुआ। रायपुर की रहने वाली 10 साल की उर्वशी उज्जैन में अपने मामा के घर आई हुई थी। वह 5वीं क्लास की छात्रा थी। उसके मामा शैलेंद्र देवास गेट थाना क्षेत्र में बड़ी मायापुरी में रहते हैं। 4 अक्टूबर को पिता नरेश, बेटी उर्वशी, पत्नी कोमल और बेटे दीपक को नवरात्रि के दौरान मायके छोड़कर गए थे और कहा था कि दिवाली के बाद उन्हें वापस रायपुर ले जाएंगे। मां कोमल ने अपने छोटे बेटे दीपक के लिए दूसरी मंजिल पर साड़ी का झूला बनाकर डाला हुआ था। बच्ची के मामा शैलेंद्र ने बताया कि उर्वशी रोजाना झूले पर खेला करती थी और छोटा भाई भी झूलता था और वह दोनों साथ में खेलते थे। रविवार रात को भी वह झूले के सहारे अकेले झूल रही थी। उसी समय वहां पर कोई भी नहीं था। हम लोग दिवाली की साफ सफाई के चलते घर के काम में व्यस्त थे। घर में पुताई चल रही है। इसी दौरान गोल गोल घूमते हुए उसे फंदा लग गया। काफी देर तक बेटी नीचे नहीं आई तो मां ऊपर उसे देखने के लिए पहुंची। यहाँ देखा तो झूले में बच्ची की गर्दन फंसी हुई थी और वह बेहोश थी। परिवार वाले तुरंत उसे जिला अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टर्स ने बच्ची को मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने बच्ची के शव को मोर्चरी में रखवाया है। पिता के आने के बाद बच्ची के शव का पोस्टमार्टम किया जाएगा। मासूम की मौत के बाद अब घर में मातम पसरा हुआ है। मृतक बच्ची के मामा ने बताया कि झूला हमने सावन के महीने में लगवाया था और तभी से लगा हुआ था। अमूमन बच्चे ऊपर छत पर नहीं आते हैं, लेकिन रविवार शाम को मैं ड्यूटी पर था। परिवार वाले दिवाली का सामान लेने के लिए बाहर गए थे। उर्वशी इस दौरान ऊपर छत पर पहुंची तो हमारे पड़ोसी ने उसे झूला झूलने से भी मना किया, लेकिन वो नहीं मानी और उस पर झूलती रही। परिवार वाले घर पहुंचे तो उसे खोजते हुए छत पर गए, जहां वो झूले में लटकी हुई मिली। फिलहाल बच्ची की मौत के बाद पुलिस को इस बारे में सूचना दे दी गई है और पुलिस भी जांच में जुट गई है। तो वहीं बच्ची के परिवार का रो रो कर बुरा हाल है।